तो दोस्तों आज की इस class में हम आपको जो है ना इंग्लिश की बारहखड़ी हिंदी में आपको जो है ना सिखाऊंगा, ताकि आपको जो है ना इंग्लिश में मैसेज पढ़ना, लिखना और भेजना आ जाएगा। और साथ में आप कहीं पे जा रहे हैं, बोर्ड पे किसी गांव या शहर या किसी जगह का नाम लिखा हो इंग्लिश में, तो उसको जो है ना इस class को देखने के बाद आसानी से पढ़ना सीख जाइएगा। तो आइए बिना देर किए हुए इस class को शुरू करते हैं। class को शुरू करने से पहले इस class को कर दीजिए लाइक, और चैनल पर नए हैं तो चैनल को कर लीजिएगा सब्सक्राइब, और साथ में जो बेल आइकन दिखेगा ना तो ऑल नोटिफिकेशन को प्रेस कर दीजिएगा, ताकि हम जब भी class अपलोड करेंगे आप तक पहुंचता रहेगा। और हाँ, आज के इस class को last तक और पूरे ध्यान से देखिएगा, क्योंकि अगर इस class को आप कंप्लीट कर लेते हैं तो जो आपका प्रॉब्लम चल रहा है, व्हाट्सएप फेसबुक जो भी है, कोई पोस्ट आता है इंग्लिश में या कोई आपके पास व्हाट्सएप पे मैसेज आता है या आपको मैसेज भेजना हो इंग्लिश में, तो उसको आप जो है ना आसानी से इस class को देखने के बाद आप सीख जाइएगा। तो मान लीजिए ये लिखा है, अब बताइए, ये मान लीजिए आप कहीं पे जा रहे हैं, बोर्ड पे लिखा है, तो आप इसको कैसे पढ़ोगे? इसी चीज को, इस class को अगर last तक देखेंगे तो आपको जो है ना पूरा समझ में आ जाएगा। और जो भी class में बताया जाएगा आपको जो है ना अपने copy में लिख करके अच्छे से उसको समझ करके याद कर लेना है। तो आइए इस class को हम शुरू करते हैं। तो सबसे पहले देखिए, english barakhadi हम हिंदी में सीखेंगे। इसको सीखने के लिए सबसे पहले हम इंग्लिश का जो मात्रा होता है उसको हिंदी में सीखना जरूरी है। अगर इसको सीख जाते हैं तो पूरा आप इंग्लिश की बारहखड़ी हिंदी में सीख जाइएगा, ठीक है ना। तो सबसे पहले यहां पे देखिए, अगर इसको सीखने से पहले आपको जो है ना इंग्लिश में अ से आह तक, यानी अ से आह तक और क से ज्ञ तक इंग्लिश में याद रहेगा या है, तभी जो है ना आप इसको अच्छे तरीके से समझ पाइएगा। अगर याद है तो यहां पे देखिए ये क्या है, अ। तो अ का इंग्लिश क्या होता है, अ का इंग्लिश क्या होता है, यहां पे देखिए, सॉरी यहां पे ए है, तो ए का इंग्लिश क्या होगा, अ होता है, ठीक है ना। अब आगे देखिए, यहां पे मात्रा ए या डबल ए से क्या होता है, आ की मात्रा होता है, होता है ना, ए या डबल ए से आ की मात्रा होगा, ठीक है ना। छोटी ई, छोटी यानी आई है यहां पे, तो आई है जो है ना, आई का जो मात्रा होता है छोटी ई होता है। यहां पे देखिए डबल ई या आई, ठीक है ना, तो अधिकतर जो है ना डबल ई लगता है। तो देखिए यहां पे डबल ई का जो मात्रा होगा वो बड़ी ई की मात्रा होगा, ठीक है ना। इसके लिए कभी-कभी आई भी लगता है डबल ई की जगह पे, ठीक है ना। यू, इसका मात्रा क्या होता है, छोटी ऊ की मात्रा, ठीक है ना। डबल ओ या यू, ठीक है ना, तो डबल ओ देखिए, डबल ओ का क्या होगा, मात्रा बड़ी ऊ होता है, ठीक है ना। तो यहां पे इसका मात्रा लग जाएगा, ठीक है ना। री, आर आई से क्या होता है, री होता है, तो री का मात्रा जो है ना इस तरह का होता है, ठीक है। अब देखिए यहां पे ई से क्या होता है, ए होता है, तो ए का जो मात्रा होता है इस तरह का होता है, इसको हम एकले कहते हैं। आई, ए आई से आई, तो आई का जो मात्रा होता है यहां पे लगेगा ऐकार, ठीक। ओ, ओ से ओ होता है, ओ की मात्रा जो है इस तरह का होता है, इसको ओकार कहते हैं। औ, ए यू से औ होता है, ठीक है ना, तो औ का जो है मात्रा इस तरह का होता है। ए एन सी अन, तो अन का जो मात्रा होता है इस तरह का होता है, एक बिंदी रहेगा यहाँ पे, ठीक है ना। आह, ए एच से आह, तो आह का जो मात्रा होता है ये होता है, ठीक है ना। अगर आप इस तरह से इंग्लिश का जो मात्रा यहाँ पे दिया गया इसको हिंदी में आप ट्रांसलेट कर लेते हैं, जो यहाँ पे हम ट्रांसलेट कर दिए हैं इसको याद कर लेंगे तो आपको जो है ना इंग्लिश की जो barakhadi है इसको हिंदी में सीखना आपके लिए चुटकियों का खेल हो जाएगा। चुटकी बजाकर आप आसानी से इसको हिंदी में लिख दीजिएगा और जब इसको लिखना आप हिंदी में सीख जाइएगा तो आप जो है ना आराम से किसी भी, अ, जगह का नाम हो, कोई भी इंग्लिश में लिखा हुआ शब्द हो, उसको आप आसानी से पढ़ देंगे, ठीक है ना। तो आइए यहां पे इसका हम प्रयोग देखते हैं, ठीक है ना। तो देखिए यहां पे के ए से क्या होता है, क्या होता है, क होता है, होता है ना। जैसे यहां पे देखिए क, ये दो अक्षरों से मिलकर बना होता है, आधा क और अ की आवाज जब मिलता है तब ये बनता है पूरा क। तो आधा क के लिए क्या होगा, के, और अ की साउंड के लिए, आवाज के लिए क्या लगेगा, ए लगेगा, ठीक है ना।
तो के ए से क्या होता है? क। अब यहां पे देखिए के ए से का या के डबल ए से, देखिए यहां पे के लगा है ना, यहां पे देखिए क, क के लिए क्या होगा? के, और इसमें अ है, ठीक है ना, यहां पे देखिए अ, तो इसमें अ का साउंड है ना, यहां पे देखिए अ का साउंड, तो इसलिए यहां पे ए, तो इसको क्या पढ़ेंगे? क, ठीक है ना। अब देखिए यहां पे के ए से का या के डबल ए से का, तो के ए या डबल ए, तो इसका मात्रा क्या होगा? आ की मात्रा होगा ना। तो देखिए यहां पे के, के के लिए यहां पे क्या लगेगा? क, और इसमें जो है ना डबल ए या ए लगा है, तो इसका मात्रा क्या होता है? आ की मात्रा होता है, ठीक है ना। तो आ की मात्रा यहां पे डंडा लग गया तो क्या बन गया? का। के ए से का या के डबल ए से का, ठीक है ना। यहां पे देखिए अब इसको क्या पढ़ेंगे, इसको हिंदी में क्या कहेंगे इसको? तो क, क के लिए क्या लगेगा? के के लिए क, और आई है तो आई का मात्रा क्या होता है? छोटी ई की मात्रा। देखिए यहां पे है ना, आई का छोटी ई की मात्रा, तो इसमें छोटी ई की मात्रा लग जाएगा, लग गया ना, तो क्या बन गया? की। अब देखिए यहां पे के है, तो के का इंग्लिश क्या होता है? क होता है, यहां पे हिंदी में लिखेंगे क, और यहां पे डबल ई है, तो डबल ई का जो मात्रा होता है क्या होता है? ये ई, ई की मात्रा होता है, तो ई की मात्रा जो है ना इस पे लग गया, तो क्या बन गया? की, यानी के डबल ई से की, ठीक है। ध्यान से देखिए, इसी में पूरा खेल है, इसी के ऊपर पूरा खेल है english barakhadi का, ठीक है ना। कु, देखिए यहां पे के से क और यहां पे यू है, तो यू क्या है? छोटी उ की मात्रा, तो यहां पे लगता है नीचे, तो क्या हो गया? कु, के यू से कु। अब देखिए यहां पे के, के का क होगा हिंदी में क, और इसमें क्या है? डबल ओ है, तो डबल ओ का मात्रा क्या होगा? बड़ी ओ की मात्रा, बड़ी ओ की मात्रा इस तरह से लगता है, तो क्या बन गया? कु, के डबल ओ से कु। इसी तरह से यहां पे देखिए के, क और आर आई से क्या होता है? री, तो री की मात्रा देखिए यहां पे नीचे लग जाएगा क्री, क्या पढ़ेंगे? के आर आई से क्री। यहां पे देखिए के से क और इसमें क्या है? ई की मात्रा लगा है, तो ई की मात्रा के लिए ए की मात्रा लगेगा, ठीक है ना, तो इस पे एक ले आएगा, ठीक है, तो क्या हो गया? के। अब देखिए यहां पे के, तो के के लिए क और इसमें ए आई लगा है तो ए आई का मात्रा क्या है, ए है आई की मात्रा, तो इस पे दो एकले आ गया, तो के ए आई से क्या हो गया, कै। अब देखिए यहां पे के क, इसमें ओ लगा है तो ओ का मात्रा क्या होता है, ओ की मात्रा, ठीक है ना, इसमें लगेगा ओ की मात्रा, तो क्या हो गया, के ओ से को। अब देखिए यहां पे के से क और ए यू लगा है तो ए यू की मात्रा क्या होता है, औ की मात्रा होता है, तो क पे औ की मात्रा लग गया तो क्या बन गया, कौ। अब देखिए यहां पे के से क, ए एन लगा है तो ए एन का अनुस्वार होता है, तो यहां पे बिंदी आ गया, क्या हो गया, के ए एन से कन, के से क और ए एच से क्या होता है, अह की मात्रा होता है, तो यहां पे दो बिंदी लग जाएगा तो क्या बन गया, कह। तो इसी तरह से जो है आप क से ज्ञ तक इंग्लिश में लिखा हुआ रहता है barakhadi, तो बस उसका इंग्लिश का हिंदी लिखते जाइएगा और जो मात्रा का इंग्लिश लगा है उसका भी मात्रा लगाते जाइएगा, आपका जो है ना हिंदी तैयार हो जाएगा। जैसे यहां पे देखिए के एच ए, तो क्या होगा, के एच ए से क्या होगा, ख। यहां पे देखिए के एच ए या के एच डबल ए से क्या होता है, खा। के एच आई, तो क्या होगा, ख का इंग्लिश, के एच का इंग्लिश लिखेंगे ना, क्या होगा, ख। और इसमें क्या है, आई लगा है तो आई का मात्रा क्या होता है, छोटी ई की मात्रा, बस इसको हम लिखते जाएंगे। यानी अगर इसको आप याद कर लेते हैं तो आप जो है ना इंग्लिश की जो barakhadi है उसको आप हिंदी में पढ़ना लिखना सीख जाइएगा। जब इसको जो है ना आप पढ़ना लिखना सीख जाइएगा तो कोई भी नाम हो, कोई भी जगह का नाम हो, व्हाट्सएप पे मैसेज भेजना हो, पढ़ना हो, आप आसानी से पढ़ दीजिएगा, ठीक है ना। तो यहां पे आप इसको समझे है ना, के ए से क, के ए या के डबल ए से का, के आई से की, की, के डबल ई से की, कु, के यू से कु, के डबल ओ से कु, के आर आई से क्री, के ई से के, के ए आई से कै, के ओ से को, के ए यू से कौ, के ए एन से कन, के ए एच से कह। तो आप इसको बार बार इसको जो है ना आप अपने कॉपी में लिख करके सबसे पहले ध्यान रखना है आपको ए से, इसका, ठीक है ना, ए, ठीक है, तो अ होता है, ठीक है ना, इसका कोई मात्रा नहीं होता है, लेकिन अ का जो साउंड होता है ना हिंदी व्यंजन के पूरे अक्षर में लगा हुआ रहता है, ठीक है ना। अब देखिए ए या डबल ए से क्या होता है, आ की मात्रा, आई से छोटी ई की मात्रा, बस इसी को याद रखिएगा।
डबल ई से क्या होगा, बड़ी ई की मात्रा, यू से छोटी यू की मात्रा, डबल ओ से बड़ी ओ की मात्रा, आर आई से री की मात्रा, ठीक है, ई से ए की मात्रा, ए आई से आई की मात्रा, ओ से ओ की मात्रा, ए यू से औ की मात्रा, ए एन से अन की मात्रा, ए एस से अह की मात्रा। बस इसको याद रखिएगा, आपको किसी का भी इंग्लिश मिलेगा। जैसे मान लीजिए यहां पे एस एच ए यू, तो इसका इंग्लिश क्या होगा, तो एस एच का इंग्लिश क्या होता है, तालव्य श या मूर्धन्य श। और ए यू का क्या होगा इंग्लिश, ए यू का औ होता है, तो इसका मात्रा लगेगा ना ये, तो यहां पे लग गया औ, तो क्या हो गया श। तो इसको भी आप आसानी से पढ़ देंगे, क्या लिखा है, एस एच ए यू से शौ, ठीक है ना। तो इस तरह से आप पढ़िएगा। अब देखिए यहां पे क्या होगा, आर ए से क्या होता है, रा, एम से म, एन ए से न, जी ए से ग, र के लिए आर के लिए र, क्या हो गया, रामनगर, ठीक है, ये लिखा है रामनगर। इस class को आप देख लीजिएगा, उसके बाद जो है ना आपको स्टेप बाय स्टेप इंग्लिश में लिखा हुआ शब्द जो है ना आपको हिंदी में पढ़ना, लिखना और बोलना सभी को सिखाएंगे, ठीक है ना। तो ये रहा इंग्लिश की मात्रा हिंदी में, इसको अच्छे से समझ लीजिएगा। तो अब चलिए आपको जो है ना हम इंग्लिश की बारहखड़ी क से ज्ञ तक, यानी क से ज्ञ तक आपको जो है ना ज्ञ, क हिंदी में क और ज्ञ, ज्ञ तक इंग्लिश से हिंदी में पढ़ना सिखाते हैं। आप जो है ना अच्छे से अपने कॉपी में पहले पढ़ लीजिएगा, उसके बाद कॉपी में लिख करके अच्छे से समझ लीजिएगा। तो चलिए अब हम चलते हैं मोबाइल स्क्रीन पे। ध्यान रखिएगा लास्ट तक जरूर देखिएगा, class थोड़ा लंबा होगा लेकिन आपके लिए फायदेमंद होगा।
तो यहां पे देखिए के ए से क्या होता है, क होगा, ठीक है ना। हम लोग क्या सीख रहे हैं, बारहखड़ी, यानी इंग्लिश में जो बारहखड़ी है उसको हिंदी में कैसे पढ़ा जाएगा, ठीक है, इसी को हम सीखेंगे यहाँ पे, ठीक है ना। देखिए तो यहाँ पे ये ए है, ये क्यों ए है, इसका कारण ये है कि क में जो है ना अ का साउंड है, आवाज है। देखिए यहाँ पे क, ये दो अक्षरों से मिलकर बना होता है, आधा क और अ, ठीक है ना। तो इसलिए यहाँ पे आधा क के लिए के और अ की साउंड के लिए ए, तो दोनों को एक साथ लिखा जाएगा के ए से क, ठीक है। तो यहां पे आप समझ गए होंगे कि के ए से क्या होगा, क होगा, ठीक है। अब देखिए यहां पे के ए से का या के डबल ए से क्या होगा, का, क्या होगा, का, ठीक है ना। देखिए नाम वगैरह लिखना हो, किसी भी आदमी का नाम लिखना हो, वहां पे सिंगल ए का प्रयोग किया जाता है आ की मात्रा के लिए, ठीक है ना। बाकी जगहों पे जो है ना डबल ए का प्रयोग किया जाता है, ठीक है। आगे जब हम आपको जो है ना इंग्लिश से हिंदी में लिखना सिखाएंगे ना, तो वहां पे आपको हम क्लियर कर देंगे, ठीक है। कि क में छोटी ए की मात्रा, ठीक है ना, क के लिए के और आई के लिए क्या लगेगा, छोटी ई की मात्रा लगेगा, ठीक है ना। के डबल ई, तो के के लिए क और डबल ई है तो बड़ी ई की मात्रा इसमें लगेगा, ठीक है ना। तो क्या हो गया, की। के यू कु, क के लिए के और छोटी यहां पे उ की मात्रा है, ठीक है ना, यू, तो यहां पे छोटी उ की मात्रा इसमें लगेगा। के डबल ओ कु, तो क, क में बड़ी ओ की मात्रा, ठीक है। के आर आई क्री, क्या लिखा है, क्री, तो देखिए क्री हिंदी में इस तरह से लिखा जाएगा। के, के ई से के, कै, के और इस पे आई की मात्रा कै, को, को, कौ, कन, कह, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। अब यहां पे देखिए ख का, ठीक है ना, तो के एच ए से ख, खा, के एच ए या के एच डबल ए से क्या होता है, खा होता है, ठीक है ना। खी, खी, खो, खू, ख्री, खे, खय, खो, खौ, खन, खह। चलिए आगे देखते हैं अब ग का। ग, गा, गे, गी, गु, गु, ग्रे, गे, गए, गो, गौ, गन, गह। घ का जी एच ए से क्या होता है? घ। जी एच ए से घा या जी एच डबल ए से क्या होगा? घा, घे, घी, घू, घू, घ्रे, घे, घाय, घो, घाओ, घन, घ। चलिए आगे देखते हैं। अब देखिए यहाँ पे च का, देखिए अंगा का हम नहीं बताए हैं क्योंकि हिंदी में जो है ना अंगा का और इया का प्रयोग नहीं किया जाता, इसलिए हम उसका इंग्लिश यहाँ पे हम नहीं बताए, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे सी एच ए से क्या होगा, च, चा, सी एच ए से चा या सी एच डबल ए से चा, ची, ची, चू, चू, चिरी, चे, चय, चो, चौ, चन, चह। चलिए आगे देखते हैं। सी डबल एच ए से छ,
छा, छी, छी, छु, छू, छिरी, छे, छै, छो, छौ, छन, छह।
यहां पे देखिए, यहां पे गलती हो गया, छन ऊपर बिंदी रहेगा, छह यहां पे विसर्ग रहेगा, ठीक है। ज, जा, जे, जी, जू, जू, ज्री, जे, जय, जो, जाओ, जन, जह, झ, झा, झे, झी, झू, झू, झ्री, झे, झय, झो, झौ, झन, झह। अब देखिए यहाँ पे टी ए से ट, हम यहाँ का नहीं बताए हैं क्योंकि यहाँ का जो है प्रयोग नहीं होता है हिंदी में, ठीक है। टा, टी, टी, टू, टू, ट्री, टे, टय, टो, टौ, टन, टह, ठ, टी एच ए से क्या होगा? ठ, ठा,
ठी, ठी, ठू, ठू, ठ्री, ठे, ठै, ठो, ठौ, ठन, ठह।
ड, डी ए से क्या होता है? ड, ड, डी, इसको ड़ भी पढ़ाता है, ड़, ड़ा, ड़ी, री, ड़ू, ड़ू, ऋ, ड़े, ड़ै, ड़ो, ड़ौ, ड़न, ड़ह। ढ, डी एच ए से ढ, ढा, ढे, ढी, ढू, ढू, ढ्रे, ढे, ढै, ढो, ढौ।
ढन, ढह। चलिए आगे देखते हैं। एन ए से अणा, अणा, इणी, इणी, उणु, उणु, इणड़ी, अणे, अणे, अणो, अणौ, अणन, अणह। अब देखिए यहां पे टी ए, टी ए से त होगा, ध्यान रखिएगा, टी ए से ट भी होता है, ट, ठीक है ना। ता, ती, ती, तो, तू, त्रे, ते, तय, तो, तौ, तन, तह। देखिए यहां पे टी एच ए से थ, इसी से पहले इसका हम ठ पढ़ाए थे, ठीक है ना। तो टी एच ए से थ भी होता है, ध्यान रखिएगा, ठीक है ना, और ठ भी होता है, तो यहां पे थ आएगा, ठीक है। था, थे, थी, थो, थो, थ्री, थे, थै, थो, थौ, थन, थह। देखिए यहाँ पे डी ए से द, इससे पहले हम लोग ड पढ़े थे डी ए से, तो डी ए से ड भी होता है और द भी होता है, ठीक है। तो फिलहाल यहाँ पे द का हम barakhadi सीखेंगे नहीं अभी यहाँ पे दा, दे, दी, दो, दू, द्रे, दे, दय, दो, दौ, दन, दह। अब देखिए यहाँ पे डी एच ए से ध, इससे पहले हम डी एच ए से ढ पढ़े थे, ठीक है। तो दोनों होता है, डी एच ए से ध भी होता है और ढ भी होता है, ठीक है। तो फिलहाल यहाँ पे हम ध पढ़ेंगे। देखिए यहाँ पे धा, धे, धी, धो, धो, ध्रे, धे, धय, धो, धौ, धन, धह। एन ए से न, क्या होगा? न। एन ए से अण भी होता है, ठीक है। ना, नी, नी, नो, नो, निरी, ने, नए, नो, नौ, नन, नह। चलिए आगे देखते हैं। पी ए सी प, पा, पी, पी, पो, पू, प्रे, पे, पै, पो, पौ, पन, पह। पी एच ए से फ, फ जो है ना एफ ए से भी होता है, ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो फिलहाल यहां पे देखिए फा, फी, फी, फू, फू। देखिए यहाँ पे पी एच रहेगा, ठीक है, मिस्टेक से टाइपिंग हो गया है। फू, फ्री, फे, फै, फो, फौ, फन, फह। बी ए से ब, बा, बी, बी, बो, बू, ब्रे, बे, बै, बो, बौ, बन, बह। बी एच ए से भ, भा, भे, भी, भो, भू, भ्रे, भे, भय, भो, भौ, भन, भह। एम ए से म, मा, मी, मी, मो, मू, मृ, मे, मैं, मो, मौ, मन, मह। वाई ए से य, या, ये, यी, यू, यू, रे, ये, य, यो, यो, यन, यह। चलिए आगे देखते हैं। आर ए से र, रा, रे, री, रो, रू, रे, रे, राय, रो, रौ, रन, रह। एल ए से ल, ला, ले, ली, लो, लू, लिरी, ले, लय, लो, लौ, लन, लह। यहां पे देखिए भी ए या डब्ल्यू ए से व, दोनों में से कोई जो है आप इसका इंग्लिश लिखाई लगाइएगा व का, दोनों में से कोई एक, वी ए से व या डब्ल्यू ए से व। देखिए यहाँ पे हम भी ए से हम प्रयोग किए यहाँ पे, ठीक है ना। तो वा, वी, वी, ओ, ओ, वी, वे, वाई, ओ, वाओ, वन, वह। वन यहाँ पे देखिए गलती लिखा गया है, वाक्य पर बिंदी रहेगा अनुस्वार, वह। ठीक, चलिए आगे देखते हैं। एस एच ए से क्या होता है? तालव्य श, शा, she, she, शु, शु, श्री, शे, शय, शो, शौ, शन, शह। चलिए आगे देखते हैं। देखिए यहाँ पे एस एच ए से मूर्धन्य श भी होता है, यानी तालव्य श और दंत स का सेम उच्चारण होता है और इंग्लिश भी सेम होता है, ठीक है ना। शा, शी, शी, शु, शु, श्री, शे, शय, शो, शौ, शन, शह। अब यहां पे देखिए एस ए से स यानी दंत स, इसका उच्चारण स होता है। सा, सी, सी, सु, सु, श्री, से, सय, सो, सौ, सन, सह। एच ए से ह, हा, ही, ही, हु, हु, हिरी, हे, है, हो, हौ, हन, हह।
के एस एच ए से छ, छा, छी, यहाँ पे देखिए छी गलत लिखा गया, छी, छी, छू, छू, छ्री, छे, छै, छो, छौ, छन, छह। टी आर ए से त्र, त्रा, त्रि, त्रि, त्रु, त्रु, त्रि, त्रे, त्रय, त्रो, त्रौ, त्रन, त्रह। देखिए यहाँ पे जी वाई ए से ज्ञ, ज्ञा, ज्ञे, गे, ज्ञो, ज्ञो, ग्री, ज्ञे, ज्ञय, ज्ञो, ज्ञो, ज्ञन, ज्ञह। तो फ्रेंड्स ये रहा क से ज्ञ तक इंग्लिश से हिंदी में barakhadi. तो चलिए फ्रेंड्स, आज के इस class में बस इतना ही। अब आपका क्या काम है, इस class को अपने सभी copy में जो लिखे हैं उसको अच्छे से याद कर लीजिएगा, ताकि जो भी हमारा नेक्स्ट class आएगा उसको आप जो है ना अच्छे से समझ पाइएगा। और जो है ना आप व्हाट्सएप पे मैसेज पढ़ना हो, भेजना हो या कहीं पे भी किसी जगह का नाम लिखा हो, उसको आसानी से आप पढ़ना लिखना और बोलना सभी सीख जाएंगे। और इस class को जो है ना आप अपने सभी फ्रेंड को भी शेयर कर दीजिएगा, ताकि वो भी इस class के माध्यम से इंग्लिश की barakhadi हिंदी में सीखते रहें। और आप हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा कि आज का class आपको कैसा लगा है। जय हिंद फ्रेंड्स, फिर मिलते हैं नेक्स्ट class में।